इज़राईल और इरान के बीच भयंकर तनाव के हालाों थैं और इस बीच में जो पर अमेरिका की सेरा ने नेस्तो नाबूत करने का दावा किया है। अमेरिका ने नाकाम कर दिया है। इरान की समाचार एजनसी आईसेने ने बताया है कि इरान के पास ऐसी 9 प्रकार की मिसाइले हैं जो इसरेल तक पहुँच कर हमला करने की ताकत रखती हैं इन में से कुछ के स्पीड 900 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से 2000 किलोमेटर की रेंज में जाकर हमले कर सकती हैं इरान ने आज अपनी 9 मिसाइलों की ताकत पूरी दुनिया को दिखाई है लेकिन इन में भी 5 मिसाइलें ऐसी हैं जिससे अमेरिका और इसरेल के जनरल खौप आते हैं इरान की पहली घातक मिसाइल सेज्जिल मिसाइल सेज्जिल मिसाइल इरान के द्वारा दो चर्णों में विक्सित की गई है ये मध्धम दूरी की बैलेस्टिक मिसाइल है इरान ने सेज्जिल मिसाइल 1990 के दशक के अंत में बनानी शुरू की थी इसका डिसाइन इरान के जेलजल SRBM से लिया गया था सेजिल मिसाइल की लंबाई 18 मीटर, व्यास 1.25 मीटर और कुल वजन 23,600 किलोग्राम है ये 2000 किलोग्राम की रेंज तक हमले कर सकती है ये हमला 700 किलोग्राम के पेलोड बारूद के साथ हो सकता है इरान की दूसरी घातक मिसाइल, खाबर मिसाइल इरान की खाबर मिसाइल को खुर्रम शहर पोर के नाम से भी जाना जाता है खाबर मिसाइल इरान की मिसाइल फैमली की चौथी पीडी की मध्यमदूरी की बेलेस्टिक मिसाइल है ये मिसाइल इरान के रक्षा मंत्राले ने बनाई है और इस मिसाइल की मारक्षमता 2,000 किलोमीटर है और ये मिसाइल 1500 किलोग्राम बारूद और हतियार ले जाने की क्षमता रखती है इस मिसाइल का नाम इरानी शहर खुर्रम शहर के नाम पर रखा गया था जो 1980 के दशक में इराच एरान युद्ध के दोरान खतरनाग जंग का एक मैदान बन गया था खोरम शेयर मिसाइल को खैबर मिसाइल भी कहा जाता है इसका नाम अरब में खैबर की लड़ाई के दोरान जीते गए एक किले के नाम पर रखा गया है ये मिसाईल इरान में सयाद त्री मिसाईलों के साथ एक खास समारों में दिखाई जा चुकी है इरान की तीसरी घातक मिसाईल इमाग मिसाईल इमाग मिसाईल इरान की मिसाईल कारिक्रम की एक महतोपूर कड़ी है इसकी मारक्षमता लगभग सत्रह सो किलो मीटर है ये मिसाइल 750 किलोग्राम वजन के बारूद ले जा सकती है इमार इरान की पहली गाइड़िट बलेस्टिक मिसाइल है जो सता से सता पर मार करती है ये मिसाइल अपने लक्ष के 500 मीटर के दारे में 60ी खमला कर सकती है इसरेल इस मिसाइल को अपने लिए विशेश खत्रा मानता है इरान की चौथी घातक मिसाइल शहाब थ्री मिसाइल शहाब मिसाइल भी इरान ने विच्सित की है ये इरान का स्वदेशी प्रोजेक्ट है लेकिन इसका डिजाइन उत्तर कोरिया की नो डोम वन पर आधारित मध्यम दूरी की मिसाइल पर मिलता जुलता है इसमें तरल इंधन का इस्तिमाल होता है ये मोबाइल बैलेस्टिक मिसाइल है ये 1200 किलोग्राम विस्पोटक के साथ भी लाँच की जा सकती है इसकी रेंज 1000 किलोमीटर है हलके पे रोड के साथ ये 2000 किलोमीटर तक मार कर सकती है ये मिसाइल चीन में बनी होए दिशान निर्देशक के द्वारा संचालित होती है शहाब थी मिसाइल का इस्तिमाल इरान की एलीट पोस इसलामिक रिवोलुशन भी गार्ड्स गोर्गी करती है इरान की पांचवी गातक मिसाइल फत्ता टू मिसाइल फत्ता टू इरान में विक्सित हाइपरसोनिक मिसाइल का एक नया एडिशन है हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइलों की टेक्नलोजी को मिला कर बनाई गई है इस प्रोजेक्ट पर अब भी काम भू रहा है और हविश्य में इसके और संसकरण बनाये जाने की उम्मीद है फत्ता टू मिसाइल की मारक्षमता 1500-1800 किलोमीटर है और इसे बिना पैचाने लक्ष को भेदने और निशाना साथने के लिए डिजाइन किया गया है इस मिसाइल के दो हिस्से हैं पहला हिस्सा फट्ता ठोस इंधन बुस्टर है जो मिसाइल को अंतरिक्ष से एक निश्चित उचाई तक ले जाता है और दूसרה हिस्सा ग्लाइडिंग वौर हिट है जो बुस्टर से अलग होता है और इसमें एक तरल इंधन वाला रौकेट फतार टू हाइपरसोनिक मिसाइल इरान की सबसे खातक मिसाइल है जिसके बारे में कहा जाता है कि ये आईरन डोम के कबच को भी तोड़ने की ख्षमता रखती है दरसल अभी तक इस मिसाइल को लेकर इरान ने बड़े बड़े दावे किये हैं और इनमें से एक दावा ये भी है कि ये मिसाइल आईरन डोम को तोड़ देगी जब इरान ने ये मिसाइल बनाई थी तब इरान में इतना जोश आ गया था कि उसने तहरान की सड़क पर एक वोट लगा दिया था इस वोट में लिखा था कि इस्रेल के शहर तेल अवीब को खत्म करने के लिए अब सिर्फ 400 सेकंड चाहिए आखिर इरान की हाईपरसोनिक मिसाइल में ऐसा क्या है कि वो सिर्फ 400 सेकंड में इस्रेल को तबाह करते कि 6 जून 2023 को इरान ने फत्ता हाइपरसोनिक मिसाइल दुनिया के सामने पेश की थी और 3 जॉलाई 2023 को इरान ने गोशना कर दी कि वो इस मिसाइल को युद्दपोत पर तहनात करने जा रहा है यानि सिर्फ एक महीने से कम समय में इरान ने पूरी दुनिया को चौका दिया है इस मिसाइल की रेंग 1400 किलोमीटर है और ये मैक 15 की गती से टार्गेट को नश्ट करती है मैक 15 का मतलब ये है कि सिर्फ एक सेकंड के अंदर करीब 5 किलोमीटर की दूरी तैकर लेगी इस हिसाब से इरान एराक बॉर्डर से 1287 किलोमीटर दूर इसराइल तक पहुंचने में इस मिसाइल को सिर्फ 257 सेकंड लगेंगे यानि ये मिसाइल सिर्फ 4 मिनट के अंदर इसराइल को हिट कर देगी इरान के अंदर इस हाइपरसॉनिक मिसाइल के निर्मान के बाद बहुत जवरदस्त जोश है इरान के सरकारी टीवी में ये दावा किया गया है ये हाईपरसोनिक मिसाइल अमेरिका के एडिफेंस और इसराइल के आईरन डॉम के डिफेंस को भी भेदने में सक्षम है इरान के इन बड़े बड़े दावों पर इसराइल की भी टियोरियां चड़ गई है इसराइल के रक्षामंतरी योफ गलेंट ने एरान के दावो को खारिज करते हुए कहा है कि मैंने सुना है कि हमारे दुश्मन उन हत्यारों के बारे में शेखी भगार रहे हैं जो वो विकसित कर रहे हैं हमारे पास ऐसे किसी भी विकसित हत्यार के लिए और भी बहतर जवाबी हत्यार तयार है चाहे जमीन पर, हवा में या समुद्री शेत्रों इरान जहां भी हमला करेगा बेहतरीन जवाब मिलेगा इसराइल की सरकारी डिफेंस कमपनी रफाइल ने बताया है कि उसके पास हाइपरसॉनिक बिसाइल इंटरसेप्टर करने वाला सिस्टम है कमपनी के टूटर हैंडल पर एक डिफेंस सिस्टम वाला वीडियो भी रिलीस किया गया इसराइल दुनिया के उन देशों में से है जिनकी डिफेंस शमता का हर कोई लोहा मानता है इसराइल के पास दुनिया का बेस्ट एर डिफेंस सिस्टम है इसराइल का दावा है कि उसमें दुनिया में पहली बार हाइपरसॉनिक मिसाइल का भी इंटरसेप्टर तयार कर लिया है SkySonic नाम का Hypersonic Missile Interceptor System आवास से 10 गुना तेज यानि Mach 10 तक की रफवतार से गुज़ती मिसाईलों को प्रेस कर सकता है Hypersonic Missile लॉँच होने के बाद भी अपनी राभ अदल लेती है SkySonic फिर भी उने ट्रैक कर लेगा यही नहीं SkySonic, Hypersonic ballistic missile और Hypersonic cruise missile दोनों तरह की मिसाईलों को इंटरसेप्ट कर सकता है इसराइल ने बिल्कुल साफ कर दिया है कि उसको पता है कि अपने नागरी को किस रक्षा कैसे करनी है अगर युद्ध हुआ तो दुश्मनों पर करारा प्रहार करेंगे अगर युद्ध हुआ तो यह पता चल जाएगा कि कौन ज्यादा ताकतवर है आगर आइपरसोनिक मिसाईल में ऐसा क्या कास होता है जो हर देश इसको बनाना चाहता है आइपरसोनिक मिसाईल एक ऐसा हत्यार है जो फाइट मैक की गती या इससे भी ज्यादा की स्पीड से उडान भरती है एक मैक स्पीड का मतलब है ध्वनी की स्पीड के बरावर की गती ध्वनी यानि आवाज एक घंटे में 1225 किलोमीटर की दूनी तैकर लेती है इस तरह एक मैक स्पीड का मतलब है 1225 किलोमीटर प्रती घंटा पांच मैक स्पीड का मतलब है 6125 किलोमीटर प्रती घंटे के रफ्ता हाइपरसोनिक मिसाईल पलेस्टिक मिसाईल से ज्यादा सटीक निशाना लगाती है आइपरसोनिक मिसाइल कम उचाई पर गसरने की वज़ा से रडार की पकड़ में नहीं आती है यही वज़ाए कि आइपरसोनिक मिसाइल एर डिफेंस को तोड़ देती है और दुश्मन पर बहुत तेज हमला करती है इतना तेज हमला कि दुष्मन को समखनने का मौका भी नहीं मिलता है जैसे रूस की किंजल मिसाइल है जिसने यूकरेन में कहर ठा दिया यॉरप के कई देशों ने युक्रेन को अपने एडिफेंस दिये हैं फिर भी किंजल हाइपरसॉनिक विस्टाइल को कोई एडिफेंस नहीं होची था और यही वज़ा है कि हाईपरसॉनिक विसाइल के दिर्मान का दावा करके हीरान के रेवलूशनरी गार्ड के कमान्डर्स फूले दिंसमा रहें लूलिफेंस रहें इन सामाने दारा ये सराथ बस्यार बस्यार बालाई व मनुवचिजी दर जवब बीरून जवरो दरी जवब के जवब दिखеся और जवब दिखव रहें कुल मिलाकर मिडिलीस्ट के हालात तनावपूर बने हुए है और इसराइल एरान के बीच कभी भी एक बड़ा युद्द छिड़ सकता है कर दो